Manscaping, एक ऐसा term है जिसके बारे में हर लड़का बात करने से शर्माता है I don't know why, we all know 90% लड़कों के almost शरीर के हर हिस्से में बाल आते हैं कुछ लोगों को वो flaunt करने में मज़ा आता है जिसके खिलाफ मैं नहीं हूँ और कुछ लोगों को trim करके या फिर उसको clean करके रखने में सही लगता है जिन में से की मैं हूँ तो अगर आप भी उन लड़कों में से हैं जिने अपने शरीर के अंचाहे बालों को clean या फिर ट्रिम करके रखना सही लगता है So please keep watching this video till the end क्यूंकि मैं आपको बताने वाला हूँ few simple easy ways जिससे के आप अपने शरीर के अंचाहे बालों को असानी से हटा सकते हैं Hey guys, what's up? Welcome back to my YouTube channel. I am Ankit. I make fashion, lifestyle, grooming and travel vlogs So before we begin, अगर आप नहें हैं इस चैनल पे तो subscribe करिये, like करिए इस वीडियो को और comment करके बताये मुझे की वीडियो आपको कैसा लगा And without wasting much time, let's get started So the first technique is shaving यह technique सबसे easy है, सबसे cheapest है आपको कुछ भी नहीं चाहे, आपको सिफ दो चीज़ी चाहे है Shaving cream और razor आप जहाँ पे भी आपको अपने बालों से चुटकारा पाना है आप वहाँ पे shaving cream लगाए और बस आप razor से इसको साफ कर सकते है But अगर आपकी यह 18 साल से कम है तो शाहिद आपके mom and dad आपको यह करने से रोके And मैं भी आपको इस अला नहीं दूँगा कि आप shaving करी क्योंकि आप अपने आपको चोट पहुँचा सकते है और आपके शरीर पे कुछ cut ऐसे आ सकते हैं जिससे कि आप regret करें बाद में So I would not suggest you कि आप shave करी अगर आपकी यह 18 साल से कम है तो आप देखते हैं कि shaving करने के pros क्या है आपके शरीर के सारे बाल कायब हुझाते है यह सबसे easy है, सबसे cheapest है मगर इसके cons है कि आपके शरीर के बाल बिल्कुल साफ हो जाते है जो कि लड़कियों को शायद नागवार गुजरे क्योंकि लड़कियों को एकदम चिखने लड़के बिल्कुल अच्य नहीं लगते है और इसका दूसरा कौन है कि जब आपके शरीर में shaving करने के बाद बाल लुकते हैं जैसे कि अगर आप chest पे पहली बार shave कर रहे हैं तो आपके अगर जो बाल की growth होगी उसमें आपको काफी इचीनेस महसूस होगी अगला तरीका है कि आप अपने बालों को trim कर सकते हैं trimming सबसे easy, सबसे safest method है जिससे कि आप अपने शरीर के अंचाहे बालों को हटा सकते हैं मैं prefer करता हूँ trimming करना ही आप कोई भी इस type का trimmer ले सकते हैं जिसमें कि आप blade की length को आप set कर सकते हैं यह बहुत ही अच्छा तरीका है यह तरीका सबसे best काम करता है जब आपको अपने हाथ के या फिर पैरों के बाल को हटाना है क्योंकि आप नहीं चाहते हैं कि आपके हाथों में से सारे बाल काया बोजाएं तो आप 2 या 3 नंबर पे set करके बालों को trim कर सकते हैं आपके शरीर पे बाल रहेंगे भी बट वो इतने जादा नहीं रहेंगे और जिनकी एज 18 साल से कम है वो trimming यूज कर सकते हैं विकोज trimming से बहुत ही कम chances हैं कि आप अपने आपको नुकसान पहुचा सकते हैं मैं personally भी trimming यूज करना पसंद करता हूँ इसके pros यह हैं कि आप subtle दिखते हैं आपके शरीर से सारे बाल गायब नहीं होंगे which is a plus point विकोज लड़कियों को ऐसे लड़के सही लगते हैं जो कि शरीर पे उनके बाल होते हैं और हो subtle होते हैं इसके cons मुझे नहीं पता अगर आपको trimming करने के cons पता हैं प्लीज मुझे बताईए so I would suggest you कि trimming सबसे best method है next method is waxing अगर आप सोच रहे हैं कि waxing सिफ लड़किया करती हैं तो यह बहुत ही गलत है लड़के भी waxing करते हैं मैंने खुद अपनी आपकों से देखा हैं बहुत सारे लड़कों को wax कराते हुए I don't know why but waxing लोगों के लिए सबसे best है जो कि body building करते हैं जिनको अपने body को flaunt करने में अच्छा लगता है so उनके लिए waxing सबसे best है क्योंकि long lasting way है अगर आप एक बार waxing करते हैं तो आपको at least 3-4 weeks के बाद ही hair growth होती है इसके cons ही है कि आपको pain बहुत जादा होता है क्योंकि waxing में आपके बाल जो होते हैं वो एकदम जड़ से निकल जाते हैं and that gives you a lot of pain और अगर आपका budget बहुत जादा है या फिर आप कुछ अलगी level पर जाना चाहते हैं तो आप laser technique भी अपना सकते हैं बहुत सारी laser salons खुल गए जहाँ पर आप शरीर पर laser technique यूज़ करके अपने अंचाहे बालों को छुटकारा दिला सकते हैं मैंने एक और वीडियो बनाया हुआ है कि ऐसे 5 कौन से body parts हैं जिन पर कि आपको shaving नहीं करनी चाहिए I will put the link here आप इस वीडियो के पाथ इस वीडियो को देख सकते हैं आपको पता चल जाएगा कि आपको shaving किस body parts में नहीं करनी चाहिए और कहां पर आपको trimming and use करनी चाहिए So guys, ये था मेरा सबसे छोटा simplest video on manscaping I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर आपको अच्छा लगे तो please like करिए comment करिए और please मेरे चानल को subscribe करिए I will see you in the next video till then Bye